Appe तो आपने कई खाए होंगे, लेकिन इन अप्पे बनाने की बात ही अलग है और तरीका बिल्कुल अलग है। तो हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको हरे हरे ये अप्पे बता रही हूँ कि घर पर आप किस तरह से बना के तैयार कर सकते हैं, जो टेस्ट में भी बिल्कुल अलग है और बनाने में भी। तो चलिए फिर इसको बनाते हैं। अगर आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। ये देखिए, इसको बनाने के लिए मैंने ये हरी मटर ली है। आपको पता है सीज़न जाने ही वाला है, तो इस तरह से आप मटर ले सकते हैं, इनके नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं। इसको ग्राइंड करने से पहले मैं थोड़ा सा गुड़िया वाला धना ऐड कर रही हूँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और इस तरह से ही आपको इसको मतलब कि पीस के तैयार करना है। इसको बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है, हल्का सा क्रश ही रहना चाहिए। अब इसको मैं बाउल में ले रही हूँ, तो बाउल में ले लिया है। ये अप्पे बहुत ज़्यादा अलग ही बनेंगे और टेस्ट भी काफ़ी बनेंगे, क्योंकि इनमें और किसी का नहीं, मटर का ही काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा और वेजिटेबल्स भरपूर मात्रा में। तो इसके लिए मैंने कट किया हुआ गोभी, टमाटर और प्याज बहुत सारे लिए हैं। आप जितना भी ले सकते हैं उतना लें, और आपके पास जो भी वेजिटेबल्स अवेलेबल हो आप वो ले सकते हैं। टमाटर का मैंने रस निकाल दिया है, तभी आप इसमें ऐड करें। इसके बाद ही आधा कटोरी ग्राइंड की हुई सूजी या रवा, जो भी आप बोलते हो, इसको कम ही डालना है, क्योंकि सूजी या रवा सिर्फ बाइंडिंग के लिए ऐड कर रही हूँ। इसको आ, मतलब कह सकते हैं इसका टेस्ट ना आए, ये ध्यान रखें। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर दिया है, इसमें ज़्यादा चीज़ें आपको ऐड करना ही नहीं है। और इसके बाद ही ये हरा नमक, थोड़ा नमक मैंने कम ही ऐड किया था क्योंकि ये हरा नमक ऐड कर रही हूँ। हरा नमक मैं बहुत ज़्यादा बना के रख लेती हूँ, इसमें बहुत सारा नमक होता है और काफ़ी सारा धनिया और अदरक और हरी मिर्च, तो इसीलिए मैं इसमें अलग से ज़्यादा कुछ ऐड नहीं कर रही हूँ। हरा नमक से बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। थोड़ा सा हरा धनिया और एक हरी मिर्च कट गई हुई। अगर आपके पास हरा धनिया ना हो तो कोई बात नहीं, आप ज़्यादा सा हरा धनिया और मिर्च डाल दें। इसके बाद ही ये एक बड़ा चम्मच मैं इसमें पाव भाजी मसाला ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास ये ना हो तो आप मैगी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, अप्पे का सांचा रखा और उसमें सिर्फ एक ही चम्मच तेल मैं पूरे सांचे में अच्छे से लगाती जाऊँगी। वैसे तो आप इसका कुछ भी नाश्ता बना के तैयार कर सकते हैं, लेकिन मैंने सोचा कुछ ऐसा नाश्ता बनना चाहिए जो हेल्दी भी हो, टेस्टी भी हो, कम तेल हो और सबको पसंद आए, काफ़ी crispy भी हो। तो इस सारे गुण इसी में समझ में आए, इसीलिए तो मैंने ये बना के तैयार किया है। ये देखिए, थोड़ा सा पानी डालकर और इसका एक बैटर बना के तैयार किया और अब इस तरह से सभी को भरती जा रही हूँ। इसी तरह से ही आपको सभी को भरते जाना है और कुछ ही मिनटों में सभी को पसंद आने वाला ये नाश्ता तैयार होने वाला है, वो भी सिर्फ एक ही चम्मच तेल से, तो काफ़ी हेल्दी भी रहेगा। सब फिल हो चुके हैं। अब मैं इसको ढककर रख रही हूँ। सिर्फ एक ही मिनट के लिए मैं इसको ढककर रखूँगी। इसके बाद मैं ये ढक्कन इसका निकाल के सभी में थोड़ा-थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ, जिससे ये दोनों साइड अच्छे से सिक जाएंगे।
ये देखिए, और फिर मैं इसको एक मिनट के लिए और ढककर रख दूँगी, जिससे ये अच्छे से पककर तैयार हो चुके हैं नीचे साइड से। और जैसे ये अच्छे से नीचे साइड से हो जाएँगे तो ये अपने आप ही इजीली पलट जाती हैं। ये देखिए, मैं आपको दिखा रही हूँ, इसी तरह से ही crispy आपको ये बना के तैयार करना है। देख सकते हैं आप कितनी आसानी से ये पलटते जा रहे हैं। तो देखा आपने, मटर से भी आप इतने अच्छे अप्पे बनाकर घर पर तैयार कर सकते हैं। इसमें आप ये मत सोचें कि जो नॉर्मल अप्पे का टेस्ट आता है वही इसमें भी आएगा, ऐसा नहीं है। ये बिल्कुल अलग तरीके से बन के तैयार होंगे और इनका टेस्ट भी बिल्कुल अलग ही आएगा। धीरे धीरे करके मैंने सभी को पलट दिया है। आपको ध्यान रखना है चारों साइड से आप इनको फ्राई करते रहें। जिस तरह से अब ये जब दोनों साइड से सिक जाएँ तो गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई करते रहें और इसी तरह से पलटते रहें और अप्पे रेडी हो चुके हैं। तो देखिए, मैं चारों साइड से इनको फ्राई करती जा रही हूँ। इनको आपको crispy ही बना के तैयार करना है। तो इतने कम तेल में इतना अच्छा नाश्ता बनना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन ये पॉसिबल हो चुका है। तो सारे अप्पे रेडी हो चुके हैं। इनको आप चाय के साथ, चटनी के साथ, सॉस के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। हरी चटनी के साथ भी ये काफ़ी पसंद आएँगे आपको। ये देखिए, अप्पे रेडी हो चुके हैं, जो अभी काफ़ी गर्म है। तो इनको टी टाइम जब भी आपका मन करे झटपट बनाएं और खाएं, खिलाएं। और अगर पसंद आते हैं तो फिर से कहूँगी, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। कमेंट करके ये बताएं कि क्या आपने पहले कभी इस तरह से अप्पे बना के तैयार किए हैं और आपको ये कैसे लगे। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you.